जय हिंद। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि allahabad bank में जो एटीएम फॉर्म को फिल करना होता है, उस फॉर्म को कैसे भरेंगे आप लोग, तो वह इसी के बारे में हम इस वीडियो में बताने वाले हैं आपको। तो सबसे पहले आपको ये फॉर्म आपको बैंक में इजीली मिल जाएगा, नहीं तो आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर लिखा है please paste passport size colour में, तो आपको एक फ़ोटो ले लेना है कलर में निकाल के और यहाँ पर एक फ़ोटो लगा देना है। उसके बाद फ़ोटो लगाने के बाद यहाँ पर आपको क्या करना होगा, यहाँ पर लिखा है ब्रांच, जो भी आपका ब्रांच नाम है उस ब्रांच का नाम दे दीजिएगा। जैसे मधुबनी में दिया हूँ तो आप जो हो वो डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ आया है नेम, यहाँ पर है फर्स्ट मिडल लास्ट, तो जो आपका फर्स्ट नेम है वो नाम डाल देना है। उसके बाद कुमार देते हैं तो कुमार, और लास्ट में यदि आप कोई कास्ट देते हैं यादव, सिंह, ठाकुर, शर्मा, झा, कुछ भी देते हैं वो दे सकते हैं यहाँ पर, ठीक है। वो देने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा है डेट ऑफ बर्थ, इसमें जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है वो डाल देना है। फिर अपने यहाँ पर पिता का नाम डाल देना है, ठीक है, फादर्स नेम या हस्बैंड नेम जो लिखा है यहाँ पर डाल देने के बाद यहाँ पर है एड्रेस, जो भी आपका एड्रेस वो यहाँ पर सही सही भर देना है। जैसे कि मैं दिया हूँ विलेज यहाँ, उसके बाद दिया हूँ पोस्ट ऑफिस, उसके बाद दिया हूँ मैं पुलिस स्टेशन, उसके बाद मैं दिया हूँ डिस्ट्रिक्ट, ठीक है। ये डालने के बाद यहाँ पर पिन, जो भी आपका पिन कोड है वो आप यहाँ पर फिल कर देना है। ये करने के बाद आप क्या करेंगे, तो यहाँ पर टेलीफोन नंबर छोड़ के मोबाइल नंबर वाला में आप मोबाइल नंबर अपना यहाँ पर भर देना है। ये भरने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है ईमेल, जो भी आपका ईमेल आईडी है वो यहाँ पर डाल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर लिखा है name as desired on the card maximum up to उन्नीस करेक्टर नॉट निकनेम, यानी आप अपना एटीएम कार्ड में जो भी नाम रखना चाहते हैं वो यहाँ पर पूरा भर देना है, ठीक है। और वह उन्नीस अक्षरों से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, यहाँ पर साफ-साफ बोल दिया है उन्नीस अक्षरों से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद जैसे कि नाम, जो भी नाम हो आप एटीएम पर रखना चाहते हैं वो भर देना है। वो भरने के बाद यहाँ पर लिखा है I would like to my Allahabad bank sir saving या करंट अकाउंट, आपका जो भी अकाउंट है, मेरा सेविंग अकाउंट है तो मैं सेविंग अकाउंट में टिक मार दिया हूँ। और जो उसके लाइन में आपका है अकाउंट नंबर, जो भी आपका अकाउंट नंबर है वो अकाउंट नंबर यहाँ भर देना है। ये भरने के बाद आपको यहाँ पर फिर लिखा है अगर सेकेंडरी अकाउंट है तो सेकेंडरी अकाउंट वाले को भी सेविंग हो या करंट हो, जो हो तो टिक मार के उसके बाद उसका भी अकाउंट नंबर डाल सकते हैं आप। उसके बाद नीचे में आ जाना है आपको। नीचे में यहाँ पर लिखा है nominee nomination details for insurance cover, यानी किसी भी तरह से आपका कहीं मृत्यु हो जाती है तो आपका बैंक का पैसा जिस नाम, जिसका नाम देंगे नॉमिनी में उसके खाते में जाता है, ठीक है, यानी वो निकाल सकता है। तो यहाँ पर जैसे मैं नॉमिनी में दिया हूँ मनोज कुमार यादव, यानी उसका भी first name, middle name, last में जो भी नाम देते हैं उसका नाम दे देना है। उसके बाद उसका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर जो भी जिसका भी नॉमिनी में नाम दे रहे हैं उसका डेट ऑफ बर्थ यहाँ डाल देना है। डालने के बाद उसके बाद यहाँ पर लिखा है relationship with the first holder या ज्वाइंट होल्डर, यानी आप जिसका नॉमिनी में नाम दिए हैं उसका साथ आपका क्या रिलेशन है। तो मेरा ब्रदर है तो मैं ब्रदर दिया हूँ, आपका जो रिलेशन हो यहाँ पर लिख देना हो, फादर हो या सिस्टर हो, जो भी दे सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर लिखा है डिक्लेरेशन, डिक्लेरेशन में इसमें सबको पढ़ लीजिएगा और यहाँ पर फिर अपना नाम डाल देना है और यहाँ पर भी अपना नाम डाल देना है, ध्यान समझिएगा। उसके बाद आपको नीचे में आ जाना है। अगर आपका second holder, second holder account नहीं है तो आप एक बार यहाँ पर सिग्नेचर कर दीजिएगा, ठीक है, यहाँ पर सिग्नेचर कर देना है। सिग्नेचर करने के बाद आपको यहाँ पर लिखा है फॉर ब्रांच यूज़ ओनली, इसमें आपको कुछ नहीं भरना है, खाली छोड़ देना है, ठीक है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा, इसमें कुछ नहीं भरना है। उसके बाद यहाँ पर है आपके सामने में फॉर फोटो कार्ड ओनली, ठीक है, फिर लिखा है यहाँ पर ब्रांच कोड, जो भी आपका ब्रांच कोड है वो यहाँ पर डाल देना है अपने देखकर पासबुक में। फिर यहाँ पर लिखा है photograph of first size applicant, फिर यहाँ पर अपना आप फोटो डाल देंगे, ठीक है, जो भी आपका फ़ोटो है, और यहाँ पर आप सिग्नेचर कर देना है। यहाँ पर लिखा है signature of the applicant please sign in the black pen, मैं ब्लू पेन से किया हूँ, आप लोग ध्यान रहेगा यहाँ पर ब्लैक पेन से ही करना साइन, ठीक है, ध्यान रहेगा ये बात। उसके बाद यहाँ पर आप अपना नाम लिख देंगे, जो भी नाम है पूरा आपका वो डाल देना है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर है फॉर एटीएम बैक, इसमें कुछ नहीं करना है, इसको खाली छोड़ देना है। तो सिर्फ इतना ही तक होता है। I hope कि आप समझ में आ गया होगा, आपको अच्छा लगा वीडियो को तो लाइक करना और चैनल को भी सब्सक्राइब करना।